Hello friends, this is Divya, welcome back to my channel wellness and food. आज हम बनाएंगे साउथ इंडियन स्टाइल baingankichutney. Yes, you heard it right, baingankichutney. ये चटनी मैंने खुद अपनी एक साउथ इंडियन फ्रेंड से सीखी है। आप इस चटनी को रोटी के साथ, पूड़ी के साथ, पराठे के साथ, चावल के साथ साइड डिश की तरह खा सकते हैं। ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आप इस चटनी को बनाकर फ्रिज में एक हफ्ते के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये एक हफ्ते तक खराब नहीं होती है। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं इस baingankichutney को कैसे बनाया जाता है। इस चटनी को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक मसाला बनाएंगे। उसके लिए यहाँ पर मैंने लिया है एक चम्मच उड़द दाल, एक चम्मच ही मैंने लिया है चना दाल, साथ ही थोड़ी सी लिए है मैंने यहाँ पे सूखी वाली जो साबुत लाल मिर्च आती हैं वो तीन चार लाल मिर्चें उनको मैंने ब्रेक कर लिया है। आठ से दस करी पत्ता लिया है और सूखा धनिया मैंने दो बड़े चम्मच लिया है, ये साबुत सूखा धनिया है। साथ ही हम इसमें लेंगे आधी चम्मच मेथी दाना, मेथी दाना बहुत थोड़ा सा ही लेना है। जीरा एक चम्मच लेंगे और यहाँ मेरे पास सूखी जो ड्राई इमली होती है वो है, तो मैंने यहाँ पे ये सब इंग्रेडिएंट्स ले लिए हैं। एक पैन ले लिया है, उसमें सभी इंग्रेडिएंट्स डाल दिए हैं और जो हमारी ड्राई इमली है उसको हम थोड़ा सा ब्रेक करके डालेंगे छोटे-छोटे पीसेस में। पैन को गरम कर लिया है और फ्लेम को मीडियम कर दिया है। मीडियम फ्लेम पर इस मसाले को लगातार चलाते हुए जब तक भूनेंगे जब तक कि इन मसालों में से अच्छी खुशबू नहीं आ जाती है और ये अच्छे से भुन नहीं जाते हैं। इसमें आपको घी और तेल कुछ भी नहीं डालना है, इन मसालों को आपको ड्राई भूनना है। मीडियम फ्लेम पर इन मसालों को कम्प्लीटली हमने भून लिया है, इनका कलर भी चेंज हो गया है और इनमें से एक बहुत अच्छी अरोमा भी आ रही है। अब इन मसालों को मैं एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देती हूँ और इनको कम्प्लीटली ठंडा होने देती हूँ। मीनवाइल मसाले प्लेट में ठंडे हो रहे हैं जब तक हम बैंगन को फ्राई कर लेते हैं। यहाँ मैंने दो छोटे बैंगन ले लिए हैं। एक बैंगन को ऑलरेडी पहले से काट के पानी में रख दिया है। इसी तरीके से मैं दूसरा बैंगन भी पानी में काट के डाल देती हूँ ताकि दोनों बैंगन काले ना पड़ें। बैंगन कट के यहाँ पे मैंने रेडी कर लिए हैं। चलते हैं आगे के प्रोसेस की तरफ। पैन में दो बड़े चम्मच सरसों का तेल ले लिया है, यानी कि मस्टर्ड ऑयल। ऑयल को गरम कर लिया है, फ्लेम को मीडियम कर दिया है। मीडियम फ्लेम पर हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। गरम तेल में मैं डाल देती हूँ आधी चम्मच हल्दी और साथ ही हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हींग। हल्दी और हींग को इस तेल में अच्छे से पका लेंगे, इसका कच्चापन चला जाना चाहिए। फ्लेम को मीडियम ही रखना है। इसमें डाल देते हैं कटे हुए बैंगन। बैंगनों में से पानी निकाल दिया है। इन बैंगनों को मीडियम फ्लेम पर बीच-बीच में चलाते हुए अच्छा सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। ये बैंगन सॉफ्ट हो जाने चाहिए लेकिन ओवर कुक नहीं होने चाहिए। बीच-बीच में आप इनको चलाते रहें। इन बैंगनों में डाल देते हैं स्वाद के अनुसार नमक।
नमक को भी मिक्स कर देते हैं बैंगनों में और इसको हम मीडियम फ्लेम पर बीच-बीच में चलाते हुए पका लेते हैं। आपको इसको कवर करके नहीं पकाना है, आपको इसको ओपन में ही पकाना है। बस ध्यान रहे बीच-बीच में आप इनको चलाते रहें। बैंगन को चेक कर लेते हैं तो ये बैंगन इजीली हमारा कट रहा है, यानी ये बैंगन हमारा पक के तैयार हो गया है। गैस को कर देते हैं बंद और इसको कम्प्लीटली ठंडा होने देते हैं। यहाँ मैंने मिक्सर जार में जो सबसे पहले मसाला भून के रखा था उसको डाल दिया है, वो कम्प्लीटली ठंडा हो गया था। अब मैं सबसे पहले उस मसाले को पीस लेती हूँ। तो आपको बैंगन और मसाले एक साथ स्टार्टिंग में नहीं पीसने हैं, पहले आपको केवल जो ड्राई पाउडर वाला मसाला था वो ही पीसना है। मसाला पिस गया है, इसमें डाल देते हैं बैंगन। बैंगनों को भी मैंने यहाँ पर कम्प्लीटली ठंडा कर लिया था। साथ ही मैं इसमें डाल देती हूँ एक बहुत छोटा सा टुकड़ा जैगरी का। जैगरी डालना इसमें ऑप्शनल है, पर आप डालेंगे तो चटनी में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब इस जैगरी, बैंगन और मसाले को एक बार और पीस लेते हैं। इस चटनी में आप पानी का यूज़ ना करें, क्योंकि अगर आप इसमें पानी का यूज़ करेंगे तो आप इस चटनी को ज़्यादा दिन तक स्टोर नहीं कर पाएंगे। तो मैं यहाँ इसको बिना पानी के पीस रही हूँ। बिना पानी के पिसी हुई इस चटनी को आप एक हफ्ते तक फ्रिज में एयर टाइट बॉक्स में रखकर स्टोर कर सकते हैं। ये एक हफ्ते तक बिल्कुल ख़राब नहीं होती है। चटनी बनके रेडी हो गई है। इसको मैंने एक बोल में ट्रांसफ़र कर दिया है। इसके लिए बना लेते हैं एक तड़का। तड़का बनाने के लिए एक तड़का पैन ले लिया है, उसमें एक चम्मच ऑयल डाल दिया है। इसमें मैं डाल देती हूँ राई यानी कि मस्टर्ड सीड। साथ ही मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ी सी हल्दी। हल्दी डालना इसमें ऑप्शनल है। एक से दो पिंच हींग डाल देती हूँ। साथ ही फ्रेंड्स, मैंने इस तड़के में थोड़ा सा लास्ट में गैस को बंद करने के बाद करी पत्ता और साबुत लाल मिर्चें भी डाल दी हैं। इन सब चीज़ों को अच्छे से इसमें भून लेते हैं और फिर हम इस तड़के को चटनी के ऊपर डालेंगे। तो फ्रेंड्स, ये तड़का चटनी के ऊपर डाल दिया है। चटनी बनके तैयार हो गई है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.